तो हैं गई, जैसे आप लोग लेब पर क्लिक करोगे, देन लेजनरी आउट्फिट आएगा, लेजनरी आउट्फिट पर क्लिक करोगे तो यहां पर तीन लेजनरी बंडल आएगे, पहला है दो कोबरा वाला, फिर है बुया डे वाला, तिसरा है रेमपेज यूनाइटेड, आप लोगों को ये तो पता ही होगा, Rampage United इवेंट आने वाला है, 6 जून को स्टार्ट हो जाएगा, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, कि Rampage United के इस Evolution Bundle को open, आप लोग कैसे करोगे, और open करने के बाद में इसका interface आप लोगों को कैसे दिखाए दिने वाला, इसमें कौन-कौन से animation रहेंगे, सब कुछ आप लोगों को इस वीडियो में पता चलने वाला है, एंड एर आप लोगों को ये तो पता ही होगा, हमारे गेम में character पर जाओगे, मतलब कि इसकी ability ऐसी है, ability on करना एक drone निकलेगा और बंदे को drone के मार देगा, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस homer character की ability का use करके बताने वाला हूँ, एंड किसी बंदे ने अगर आप के उपर इसकी ability का use कर दिया, तो आप लोगों को कैसे बचना है, आप लोगों को complete information देने वाला हूँ, तो यार इस वीडियो में बहुत सारे free rewards की information है, जैसी कि digital dacer चमकता धमकता बंदल कब आने वाला है, कुछ दिन पहले हमारे game के अंदर friends repair वाला event आया था, तो ये event फिर से back आने वाला, इस में कुण से reward मिलेंगी, confirm date अभी आप लोगों को बताऊंगा, and evolution m14 भी return आने वाली है, तो उसकी भी confirm date इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा, and एर गरिना फ्रीवार हम इंडियन सर्वर वालों के साथ बहुत ज़्यादा scam करती है, तो तीनो स्केम के खिलाप हम लोग जश्टेश चलाने वाले है, पहला स्केम यह है, कि यह जो panda वाला cute सा bundle है, यह FF token को exchange करने के बदले में हम लोगों को मिलने वाला था, यह अभी तक हम लोगों को नहीं मिला, हमारे game के अंदर discount event आने वाला था, तो वीडियो में हम लोग थोड़ा सा और आगे बड़े, उसके पहले अगर आपने भी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो होले होले जाइए यार, दूसे तीन सेकेंड लगेगा वीडियो को लाइक करने में, तो प्लिस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल नोटिफिकेशन को अन पर शेट करके रख दीजिए, आप लोगों को ओपी इन्फरमिशन मिल जाएगी, तो चलिए बड़े को स्टार्ट करते हैं, चला भई, देख अपने क्या करता है, तो एर सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ, होमर करेक्टर की अबलीटी के बारे में, तो इसकी अबलीटी सच में आलो करेक्टर की अबलीटी से भी खतरनाक होने वाली है, तो इसकी अबलीटी का नाम है सेंसेस सौक्यो, और ये character आप लोगों को free में मिल जाएगा character पर जाना link पर जाना तो जब homer character game में आ जाएगा आप लोगों को free में मिल जाएगा तो इसकी ability का use मैं आप लोगों को बदा दिता हूँ तो जैसे इसकी ability on करोगे आपके सर के पर ड्रोन निकलेगा अगर आगे enemy रहेगा तो ड्रोन निकल के enemy पर लग जाएगा नहीं रहेगा तो ये drone आपके सर के आजोबाजोग घुमते रहेगा wait करते रहेगा कि enemy दिखी जैसे कि मालो अगर enemy दिख गया तो यहाँ पर enemy पर जाकर के ये लगेगा और उसको 25 का damage देगा और इसकी थोड़े देर के लिए उसकी movement speed जो है वो बहुत ही कम हो जाने वाली है तो जैसी movement speed कम हो जाती है आप जाकर के उसे मार सकते हो अगर आप लोग sniper हो, short range में खिलते हो mid range में खिलते हो, सारे range के लिए इसकी ability बहुत ठतरनाक होने वाली है अगर सामने आले बंदे की health कम रही 25 से कम रही हो तो directly ऐसे ही मर जाएगा तो जैर अगर आप लोगों को इसकी ability से बचना है तो आप लोगों को सबसे पहले cover में जाना पड़ेगा चाहे हो कोई घर का cover हो, पेड का cover हो या तो फिर global का cover हो मतलब कि आप लोगों को enemy को दिखना नहीं है enemy को दिखे तो इसके drone को दिखे तो आप लोगों को enemy को नहीं दिखना है और अगर आप लोगों की health 25 से कम रही तो अगर enemy को दिख गए उसने ability on किया तो आप लोग ऐसी मर जाओगे तो यार इसकी ability बहुत खतरनाक होने वाली है इसका ability का solution मतलब किसे बचना कैसे next वीडियो में मैं आप लोगों को और भी अच्छे से समझा दूँगा विकासे बहुत खतरना केरेक्टर होने वाला है तो यार ये information निकालने के लिए बहुत मैनत लगती है अगर हम लोग justice नहीं चलाएंगे तो ये लोग ऐसी मनमानी करते रहेंगे एंड हमारे इंडियन सर्वर पर उतनी सारे free में reward नहीं मिलेंगे तो यार आप लोग साथ जरूर देना comment box में justice पर इंडियन सर्वर जरूर कमेंट करना एंड यार चैनल को subscribe कर देना ताकि हम लोग next वीडियो में भी आप लोगों को साथ दे सके तो जैसे कि सुरू में मैंने आप लोगों को बताया था हमारे इंडियन सर्वर पर ये वाला पांडा वाला बंडल एप टोकन को exchange करने पर नहीं दिया गया बाकी अधर सर्वर पर दिया गया है तो देखना कुछ सी दिनों में अगर आप लोग जश्रिश चलाओगे तो यह पांडा वाला बंडल आप लोगों को किसे ने किसी फ्री एवेंट के अंदर देखने मिल जाएगा एंड मैंने सुरू में ये भी बताया था कि हमारे गेम के अंदर एक विक के अंदर मैजिक के स्टोर पर अपडेट आने वाला है जहां पर दो बंडल आने वाले हैं पहला रहेगा डाउनलीट हीटमेंट बंडल और ये उसका फिमेल का बंडल आने वाला है तो ये हमारे इंडियन सर्वर वालों के साथ सूपर स्कैम है लेकिन इतना तो सहy नहीं पड़ेगा तो अगर आप लोगों को ये बंडल अच्छा लगा तो आप लोग निकाल सकते हो एंड हमारे इंडियन सर्वर पर इस बार कोई भी डिस्काउंट एवेंट देना तो चलते हैं next update की ओर तो एर अब मैं आप लोगों को बता देता हूं हमारे गेम के अंदर आने वाले कुछ upcoming event के बारे में तो जैसे कि update निकल कर आ रही है यह Free Farm X में कुछ कम audience हो चुकी है इसके लिए Reaper Friends वाला event आने वाला है बहुत जल्द आप लोगों को Reaper Friends event देखने मिल जाएगा और आट जून से लेकर के 14 जून के बीच में Green Flame Draco Evolution M14 Bangladesh server पर return आने वाली है उसके कुछी दिनों बाद हमारे Indian server पर भी return देखने मिल जाएगी एंड जैसे यह Rampage 4.0 event end होगा उसके बाद में B.I.S. बैटल इन इस्टाल event इस्टार हो जाएगा तब आप लोगों को यह चमकता धमकता डिजिटल डेसर बंडल देखने मिल जाएगा तो यहर आप लोगों को यह वाला बंडल कैसा लग रहा है इसका animation कैसा लग रहा है comment box में comment करके जरूर बताना एड मैजिक क्यूब के इस्टोर पर अपडेट होने वाला है और रेर बंडल आने वाले हैं लेकिन उसके लिए आप लोगों को एक से दो मेना वेट करना पड़ेगा हम लोग लगातार जश्टिस चलाएंगे तब आप लोगों को अच्छे अच्छे बंडल देखने मिल जा है और आप लोगों के आईडिय में कब उपन होगा तो उसके लिए आप लोगों को सबसे पहले लेप पर क्लिक करना है लेजंडरी बंडल पर जाना है रेंपेज बंडल पर क्लिक करना है तो आप लोगों को इस टाइप का इंटरफेस दिखाए देगा यहां पर आप लोग चाहे हो आप लोगों ने female का character लिया हूँ या फिर male का character लिया हूँ अगर female का character लिया है तो directly male के character में connect हो जाएगा जादू हो जाएगा तो यह बहुत अच्छा animation आने वाला है साथ ही में जो second number का animation है वो animation नहीं a remote है और इस remote को सारा group dance करने वाला है अगर आप लोग ग्रूप में इमों करोगी तो सारा group dance करेगा और यह remote कु Miss tq का दिखने वाला है थर्ड वाला है profile animation मतलब कि अगर आप लोगों कोई profile को check करेगा या फिर अगर आप लोगों कोई group में बुलाएगा तो आप लोगों को यह वाला animation देखने मिलेगा और fourth वाला animation है अगर आप लोग ग्रूप पर खड़े रहोगे तो आप लोगों का जो bundle है वो जो character है वो कुछ इस टैप से देखने वाला है तो यह चार animation आप लोगों को इस legendary bundle के साथ में free में मिलने वाला है यहां से आप लोग bundle का color भी change कर सकते हो यहां पर आप लोगों को 4 color दिये गए हैं तो आप लोग comment box में बताएं कि इन 4 bundle में से आप लोगों को कौन सा color अच्छा लग रहा है तो अब मैं आप लोगों को बता जीता हूं कि आप लोगों को यह event यह जो rampage bundle है यह आप लोगों की ID में कब देखने मिलेगा तो 25 जून को rampage event का peak day होने वाला है उसी दिन हमारे game के अंदर बहुत सारे free reward भी आप लोगों को login करने पर मिलेंगे और calendar भी आप लोगों को 6 जून से देखने मिल जाएगा तो जब calendar आएगा तब आप लोगों को उसमें assistant tower event भी देखने मिलेगा 25 जून को तो 25 जून को ही आप लोगों को ये वाला event देखने मिल जाएगा token tower event में actually save bundle को निकालने के लिए आप लोगों को बहुत जादा diamond लगेंगे लेकिन अगर आप लोगों ने एक बार bundle को unlock कर लिया तो आप लोगों के 4 animation को भी unlock कर सकते हो 4 bundle के colors को भी unlock कर सकते हो मतलब कि एक bundle को unlock कर और आप लोगों को बहुत सारे इंपर, animation और emotes मिल जाएंगे I hope आप लोगों को इस वीडियो की information अच्छी लेगे होगी ये event 25 जून को आने वाला है मैंने अभी सी आप लोगों को बता दिया एक मेने पहले ही तो यार इस बात के लिए इस मैनत के लिए वीडियो को लाइक जरूर कर दिये चैनल पर नहीं हो और subscribe कर दिये तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रगए